Hello everyone, मेरा नाम सयम है और स्वागत है आपका इस YouTube चैनल पर आज मैं आपको बताने वाला हूँ PFMS का data approved कैसे किया जाता है तो यह सबसे important step है PFMS की and सारा data जो आपका है जितने भी transactions है वो एक बार आप लोगों ने जो भी फाइल कर लिये तो अब उसको last step होती है उसकी approve करना अप्रूव करने के बाद ही आपको जो अपना balance है जो mean account balance है आपका वो deducted amount जो है आपको PFMS में दिखेगा तो कैसे करना है जो भी आपका transaction है उसको approve चलिए जानते हैं उसकी सबसे पहले आपको जाना है सेम PFMS की website पर PFMS के बारे मैंने पूरी सीरीज बना रहे है वीडियो उसकी तो आयोप आपने वह पूरी सीरीज देख रहे है लोगिन करते हैं data approver के account से तो देशाइए data operator data approver दो लोग होते हैं तो data approver के account से login करते हैं यहां पर मेरे पास एक data approver का account ID and password है भी आप रोगिन कर लिया मैंने यहां पर आपको CM expenditures में आना है data operator में जहां आपको add new दिखता था वहीं पर data approver में आपको add new option ही देखेगा क्योंकि approver का का में सिफ अप्रूव करना यहां पर expenditures पर आपको यहां पर manage option देखेगा तो आप manage पर क्लिक करेंगे फिर यहां पर कुछ basic details है जैसे कि bank account आपको select करना है यहां पर status में या तो आप all देख लिए या तो जो submitted आपके data operator के account से आपने submitted transactions है सिर्फ भाई आपको देखना है तो यहां पर उसको search कर लेज़े तो मेरे पास एक यह है इसे मैं अप्रूफ कर देता हूं तो इसे अप्रूफ कैसे करना है आपको यहां ब्लू कलर के जो link होती है महाँ पर क्लिक करना है तो पूरी details वाला एक form खुल जाएगा यहां पर आपके वास option होता है अप्रूफ और रिजेक्ट तो यहीं से आप रिजेक्ट भी कर सकते हैं यहीं से अप्रूफ भी कर सकते हैं रिमार्क डाल दीजे अगर यह एंट्री करेक्ट है तो करेक्ट का रिमार्क डाल दीजे और अगर गलत है तो इसका reason लिखी कि क्यों गलत है तो डीटा ओपरेटर आप चेक कर सकते हैं वो डिडाक्ट हो चुका होगा इस तरीके से किसी भी ट्रांजाक्शन को जो है वो अप्रूफ किया जाता है आप आप कोई वीडियो समझना आया होगा वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक कीज़ें चैनल को सब्सक्राइब कीज़ें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस वीडियो के लिए तना ही थैंक यू